प्रदेश में मंगलवार को उस समय सनसनी फैल गई जब भाजपा के 6 विधायकों समेत 8 नेताओं को एक ही नंबर से व्हाट्सएप मैसेज कर 10 लाख रुपये की रंगदारी मांगी गई। 3 दिन में रंगदारी न देने पर परिवार को जान से मारने की धमकी दी गई है। सभी नेताओं से रंगदारी मांगने में एक जैसी भाषा का इस्तेमाल किया गया है। पुलिस इन नेताओं को सुरक्षा देते हुए पड़ताल में जुट गई है। जांच में एटीएस और एसटीएफ को लगाया गया है। वहीं डिबाई की विधायक अनीता लोधी को मंगलवार को फिर ऐसी ही धमकी मिली। लखनऊ में रह रहे सीतापुर के अमहोली से भाजपा विधायक शशांक त्रिवेदी ने इस मामले में महानगर कोतवाली में एफआईआर दर्ज कराई है। उन्होंने बताया कि सोमवार रात 2:03 बजे मैसेज भेजकर रंगदारी मांगी गई है। वहीं तरबगंज विधायक प्रेम नारायण पांडेय और मेहनौन विधायक विनय कुमार द्विवेदी ने हजरतगंज कोतवाली में केस दर्ज कराया है। सभी भाजपा नेताओं को 190332942440 नंबर से व्हाट्सएप मैसेज किया गया। इसमें लिखा है, मैं हूं अली बुदेश भाई, अगर आप अपनी और परिवार की सुरक्षा चाहते हैं तो 3 दिनों में 10 लाख की व्यवस्था करें। मुझे पता है कि आप पैसे की व्यवस्था तब तक नहीं करेंगे जब तक अपने परिवार का एक मृत शरीर नहीं देखेंगे। हम वादा करते हैं कि 3 दिनों के बाद एक एक करके हत्या करना शुरू कर देंगे। आपके पास केवल 3 दिन हैं। मेरा व्यक्ति आपके करीब है। सम या बर्बाद मत करो। विधायक शशांक ने बताया कि जिस नंबर से मैसेज आया वह अमेरिका के टेक्सास शहर का है। धमकी देने वाला अली बुदेश दुबई का माफिया है और अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी दाऊद इब्राहिम का गुर्गा है। त्रिवेदी ने दाऊद के इशारे पर ही रंगदारी वसूलने की आशंका जताई है। दुबई से भाजपा विधायक अनीता लोधी राजपूत को मंगलवार को चौथी बार 10 लाख रुपये की रंगदारी मांगी गई, न देने पर हत्या की धमकी दी गई। इस मामले में मुख्यमंत्री yogi adityanath ने विधायक को फोन कर मामले की जानकारी लेकर कार्रवाई का आश्वासन दिया है। मामले पर डीजीपी ओम प्रकाश सिंह का कहना है, अभी तक जो भी शिकायतें मिली हैं सब एक तरह की हैं। एक ही नंबर का इस्तेमाल किया गया है। सभी call voice over internet protocol VoIP से की गई हैं। हम धमकी देने वालों के काफी करीब पहुंच चुके हैं। वह जल्द ही पुलिस की गिरफ्त में होगा।